हेलो एवरिवन स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल होम साइंस प्रो में तो स्टुडेंट्स आज हम फिर से होम साइंस क्लास 12 सीब्यसी बोर्ट एक्जाम 2023 के मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक्स लेकर के मैं आज आई हूँ और यह सेकिंड पार्ट है पार्ट मेरे चैनल पर अवेलेबल हैं आप देख सकते हैं कोशन नंबर 24 तक हम कर चुके थे आज हम कोशन नंबर 25 एजुकेशनल क्वालिफकेशन नेसेसरी फोर केरियर इन आर्ली चाल्ड हुड पढ़ेंगे और साथ में बात करेंगे जुए नाइल जस्टिक एक्ट यह 2015 में लागू किया गया था इसका प्राइमरी लीगल फ्रेमवर्क जो है वो है जस्टिस अर्डॉल सेंस के लिए इंडिया में और इसको रिप्लेस्ट किया गया था 2015 में जुए नाइल जस्टिक एक्ट को तुपार्ट में डिवाइट किया गया है थास हूँ आर इन कंफ्लेक्ट विद लो और इस आर अलसो काल्ड जुए नाइल डेलिक्वेंट और आर्रेस्टेड बाय पुलिस फोर वोलेंटिंग दी इंडियान पैनल कोर्ट और बिकोस यह व कमिचिड दी क्राइम और आर अक्यूस्ट ओफ टाइम और दास कंसिडर तो बी इन नेड ओफ केर और प्रटेक्शन दो तरह के जो की बाले अवस्ता में ही कानूनी अपराद कर देते हैं उनके लिए है और दूसरा जिनको प्यार की के जरूरत है जिनकी केर करने वाला कोई नहीं है जो बे सहार होते हैं उनके लिए यह है अक्ट परवाइड फॉर अडप्टिंग ए चाइल फ्रेंडली अप्रोच इन दी अड़क्टिशन और डिपोजिशन ओफ मैटर इन दी बेस्ट इंटरस्ट ओफ चिल्डरन्स और इस एक्ट के अंडर क्या होता है कि अगर को noodles ई हम शुता है किसी के माता पिता नहीं है कोई अनात है जिसको जुसकी बेसिक नीठ्स जो है वो भी पूरी नहीं हो पाती है तो ऐसे बच्छो को जो है दो तरह का जो इसमें ग्रह होते है विशेश ग्रह हुर बाल ग्रह है initial home और आपके जो grip फो चिल्डरन हों सो होते है टू टाइप्स के मैंने आपको बता हैं उस तरहां के बच्चों को जो हैस में रखा जाता है जो बच्चे 18 साल से कम होते हैं और कानूनी अपरात कर देते हैं उनके लिए विशेश ग्रह होते हैं और बाल ग्रह वो होते हैं जहां पर उन बच्चों को रखा जाता है जो की वल अब्जेक्टिवस क्या है। अंगनवाडी इसका एक बेस्ट एक्जामपल है। अंगनवाडी इसका एक बेस्ट एक्टिवस क्या है। अंगनवाडी इसका एक बेस्ट एक्टिवस क्या है। अंगनवाडी इसका एक बेस्ट एक्टिवस क्या है। अंगनवाडी इसका एक्टिवस क्या है। और स्केंटरी और प्राइमरी उनसे बनते हैं वो टर्शरी होते हैं। जिसमें प्राइमरी भी होता और स्केंटरी भी होता है। उनको मिक्स सेम क्वंटिटी में किया जाता है। वो आपके टर्शरी कलर्स होते हैं। जैसे yellow plus green, yellow green, yellow orange, and blue green, blue purple, ये सब ये स्पिरेमिट की according ही होता है, जैसे कि हमारा wheel होता है, एक colorful wheel, lines के होती है, दो तरह के होती है, straight lines and curved lines, vertical, horizontal and diagonal lines, long and curves line, etc. straight lines कोन सी होती है, vertical lines and diagonal lines and horizontal lines, वर ये क्या करती हैं, हमारी лंबाई का एहसास करवाती है, हमारी width curved line जो है width का एसास करवाती है यह अगर कोई पतला है और मोटा दिखना चाहता है तो इस type की lines को wear कर सकता है और अगर किसी कोई height come है तो vertical lines को wear कर सकता है fashion development क्या होता है the ancient and medieval styles and did not change for almost a century and fashion changes were encouraged by western civilization and globalization fashion of France फ्रांस को fashion अब क्यों कहा जाता है क्योंकि वहीं पर पैरिस में पैरिस को यूरोप की राजदानी कहा गया है fashion के मामले में और वहां पर 18th century में इसका international fashion बिगें होई थी और इसको जो रोयल कस्टमर्स थे वो बहुत ज़्यादा अमांट में इसको खरीद रहे थे और इसके उपर जो इसका वेपार silk ribbons, laces, etc material were supplied from different cities of France and garments were hand-stressed according to the person and size and measurements मशीनों का विशकार हो चुका था जो मशीन थी वो पैरे से चलने वाली मशीन में बदल दी गई थी और जहां हातों से कपड़े सीले जाते थे वहां फिर वो कपड़े जो है measurements के according, fittings के according सीलाई मशीनों से सीले जाने लगे थे और इसी तरह से जो है fashion का वेपार बढ़ता चला गया और ये एक ब्रगरती इसमें जो है development हो गई आप यहां पर देख सकते हैं आज जो present time का जो fashion है जो किस तरह से increase हुआ एकदम से पहले के समय में जो machine नहीं थी सारे कपड़े हाथों से ही सीले जाया करते थे उस time पर measurements भी नहीं थी लेकिन जब से हमारे सलाई मशीनों ने उनकी जगा ली है तब से fashion ने बहुत development कर ली है next is washing equipment जिसमें हमारे top loaded machines होती है होता है आपकी महनत ज्यादा लगती है और जो आपकी semi machines होती ही automatic होती है जो मुष्टली घर में पाई भी जाती है उसमें विद ड्रायर होता है इसमें manually के according थोड़ा कम महनत लगती है और front loading machine में तो आपको पता ही ही है automatic machine है थोड़ा कम ही महनत होती है टॉप लोड़िंग और front loading टू टाइपस तो यह topic हमारा यहीं पर समापत होता है आशा है कि वीडियो आपके लिए बहुत helpful रहेगी और इसका part 1 जो है आपको मेरे YouTube चैनल पर मिल जाएगा प्लेज मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें थैंकू बहुता है